हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं nothing impossible YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC नेट प्रथम प्रश्न पत्र में शोध अभिवृत्ति से प्रैक्टिस सेट नंबर सात को देखने वाले हैं। इससे पहले हमने ऑलरेडी छः प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने टोटल 120 प्रश्नों को जो है कवर करने का प्रयास किया है। ये सभी प्रश्न जो हैं आपके नए सिलेबस पे आधारित प्रश्न हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। और मैं इस तरीके से आपको क्वेश्चन कंप्लीट करा रहा हूँ जिससे कि ये जो पाँच नंबर के आपके प्रश्न पूछे जाने हैं शोध अभिवृत्ति से, वो पाँच प्रश्न आसानी के साथ कवर हो जाएं। प्रैक्टिस सेट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसके साथ साथ विगत वर्षों में जितने भी शोध अभिवृत्ति के प्रश्न पूछे गए हैं उनको भी एक जगह संकलित करके मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि आपका जो शोध अभिवृत्ति के प्रश्न बनने वाले एग्जाम में वो कोई भी प्रश्न जो है किसी भी कारणवश मिस नहीं हो पाए या आप उसको छोड़ न दें। ये इन पांच प्रश्नों को जो है आपको सही करना है। तो उसी प्रक्रिया में हम आज के इस प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करने वाले हैं, क्योंकि मैं सारे प्रश्नों को पढ़ूंगा फिर उसके बाद मैं ऑप्शन को भी दूंगा आपको। तो आपको जो है इसको प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करना है। और लगे वीडियो फास्ट चल रहा है तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और फिर उसके बाद अच्छे तरीके से जो है प्रश्नों को पढ़ें, फिर उसके बाद जो है अपना आंसर देने का प्रयास करें। उसके साथ ही साथ आप लास्ट में जो है अपने पूरे टोटल स्कोर के बारे में भी मेंशन कर सकते हैं। सारे कुछ जो भी मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो पूरा आप भरपूर लाभ लीजिए इन सभी चीज़ों का। और एक प्लेलिस्ट मैंने इस चैनल पे बनाया है UGC NET first paper में एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के नाम से, वहाँ पे आपको लगभग सभी यूनिट के प्रश्न मिल जाएंगे प्रैक्टिस सेट के रूप में। तो आपका कंप्लीट जो है प्रैक्टिस हो जाएगा अगर आप उस प्लेलिस्ट में जाके सभी जो है जितने भी यूनिट्स हैं हमारे फर्स्ट पेपर में उनके जो भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है वहाँ पर वीडियो के फॉर्म में आपको प्रोवाइड किए गए हैं, तो वहाँ पर आप जाके सभी यूनिट्स के टेस्ट को दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा भी समय को ज़ाया नहीं करते हैं और प्रश्न नंबर एक से देखते हैं। और किसी प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में उसके बारे में बता सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्रश्न नंबर एक में देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से अनुसंधान योग्य समस्याओं के स्रोतों में क्या सम्मिलित किया जा सकता है। इन चारों विकल्पों में से हमें बताने का प्रयास करना है कि इन चारों विकल्पों में से अनुसंधान योग्य समस्याओं के स्रोतों में क्या सम्मिलित किया जा सकता है, आपको ये बताना है। पहला जो ऑप्शन है शिक्षकों का शोधकर्ताओं के रूप में अपना अनुभव, बी ऑप्शन है व्यवहारिक विषयों जिनका समाधान चाहिए, सी ऑप्शन है सिद्धांत और पूर्व अनुसंधान, और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है उपरोक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों आपका राइट हो जाएगा। इस प्रकार से ऑप्शन डी आपका राइट है। प्रश्न में यही पूछा गया अनुसंधान योग्य समस्याओं के स्रोतों में क्या सम्मिलित किया जा सकता है? तो शिक्षकों का शोधकर्ताओं के रूप में अपना अनुभव भी सम्मिलित किया जाता है। उसके साथ साथ व्यवहारिक विषयों जिनका समाधान चाहिए इनको भी सम्मिलित किया जाता है। उसके साथ साथ जो ऑप्शन सी दिया गया है सिद्धांत और पूर्व अनुसंधान के बारे में भी जो है इन चीज़ों को भी सम्मिलित किया जाता है अनुसंधान योग समस्याओं के स्रोतों के अंतर्गत। तो यहाँ पर इस प्रकार से ये तीनों सही है, इसलिए हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर दो। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि अनुसंधान योजना का परिचय अनुभाग कौन सा है इन चारों विकल्पों में से। पहला ऑप्शन है पूर्व प्रासंगिक अध्ययन का अवलोकन, बी ऑप्शन दिया गया है हमारा अध्ययन के उद्देश्यों का वितरण, ऑप्शन सी में दिया गया है शोध प्रश्नों के निष्कर्षों का विवरण और ऑप्शन डी दिया गया उपरोक्त में से सभी सही है। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी सही है आपका। ए, बी और सी ये तीनों ऑप्शन है। अनुसंधान योजना का परिचय अनुभाग ये तीनों है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर तीन। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी उपकल्पना होने के लिए मूलभूत आवश्यकता नहीं है, उसके बारे में हमें इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया तथ्यों पर आधारित होना, बी ऑप्शन दिया गया बोधगम्य होना और सी ऑप्शन दिया गया प्राकृतिक के ज्ञान का खंडन और डी ऑप्शन दिया गया है परिकल्पना में से निष्कर्ष निकालने की अनुमति। तो आपको सही आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक के ज्ञान का खंडन जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे प्रश्न में यह पूछा जा रहा है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सी उपकल्पना होने के लिए मूलभूत आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता नहीं है उसके बारे में पूछा जा रहा है, आवश्यकता है इसके बारे में नहीं पूछा जा रहा है। तो प्राकृतिक के ज्ञान का खंडन जो है मूलभूत आवश्यकता नहीं है यहाँ पर, तो ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर चार। इस प्रश्न में दिया गया है कि अनुसंधान के उद्देश्यों को किस रूप में लिखा जा सकता है, इन चारों विकल्पों में से बताने का प्रयास करना है आप सभी को। पहला ऑप्शन है केवल प्रश्नों के रूप में, बी ऑप्शन है केवल विवरण के रूप में, सी ऑप्शन दिया गया प्रश्न और विवरण दोनों के रूप में और डी ऑप्शन दिया गया है काल्पनिक रूप में। तो इस प्रश्न का हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, केवल विवरण के रूप में। ऑप्शन बी अगर आपने राइट आंसर लगाया तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर चार का। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पाँच। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता किसी प्रस्ताव को सत्य प्रमाणित करने के लिए नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए इसके बारे में पूछा जा रहा है, ये नहीं कि होनी चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है आप सभी को कि नहीं है या सही उसके बारे में। तो यहाँ पे प्रश्नों को आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि प्रश्न में आपसे क्या पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें उद्देश्यपूर्ण, बी ऑप्शन दिया गया यह विश्वास के साथ तर्कयुक्त हो, और सी ऑप्शन दिया गया है अनुरूपता और डी ऑप्शन है परीक्षण योग। तो इस प्रश्न का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यह विश्वास के साथ तर्कयुक्त हो। प्रश्न में ये पूछा गया है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सी विशेषता किसी प्रस्ताव को सत्य प्रमाणित करने के लिए नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, यह विश्वास के साथ जो है तर्कयुक्त हो, ये आपका नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर छः। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि विवरण में चरों के बीच कारण और प्रभाव की भविष्यवाणी के संबंध को क्या कहा जाता है। पहला ऑप्शन इसमें दिया गया है रिक्त उपकल्पना, बी ऑप्शन दिया गया है प्रायोगिक उपकल्पना और सी ऑप्शन दिया गया है स्वतंत्र चर और डी ऑप्शन दिया गया है आश्रित चर। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रायोगिक उपकल्पना। ठीक है, अगर आपने ऑप्शन बी लगाया है तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सात। इस प्रश्न में दिया गया है कि कारण और प्रभाव के संबंधों को विश्वसनीय बनाने के लिए क्या आवश्यक है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन दिया गया है प्राकृतिक अवलोकन में संलग्न होना, बी ऑप्शन दिया गया है सकारात्मक संबंध विकसित करना और सी ऑप्शन दिया गया है आपका नियंत्रित प्रयोग का निष्पादन, डी ऑप्शन दिया गया है हमारा नकारात्मक सह संबंध का परीक्षण। तो इस प्रश्न का जो हमारा सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, नियंत्रित प्रयोग का निष्पादन। तो अगर आपने ऑप्शन सी राइट लगाया तो इस प्रश्न का जो है आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर आठ। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, यानी कि चार स्टेटमेंट या कथन दिए गए हैं आपको, लेकिन आपको एक सही कथन को जो है चुनना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया उद्देश्य सुस्पष्ट होना चाहिए, बी ऑप्शन है उद्देश्यों को विवरण और प्रश्न प्रपत्र के रूप में लिखा जा सकता है, सी ऑप्शन दिया गया है समस्या के लिए एक और शब्द चर है, और डी ऑप्शन दिया गया उपरोक्त में से आपका सभी सही है। तो इस प्रश्न का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, उद्देश्य सुस्पष्ट होना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट हमारा इन चारों विकल्पों में से पूरी तरह से सही है, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर नौ। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि सबसे पहला प्रश्न जो कि एक शोधकर्ता के मन में उसकी समस्या के समाधान के लिए सांख्यिकीय तकनीक के प्रयोग में आना स्वाभाविक है, तो इन चारों विकल्पों में से उसको हमें बताना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है, क्या प्रदत्त को मात्रात्मक रूप दिया जा सकता है, बी ऑप्शन दिया गया है हमें, क्या उचित सांख्यिकीय तकनीक उपलब्ध है? सी ऑप्शन दिया गया है, क्या आंकड़ों का विश्लेषण संभव है? और डी ऑप्शन दिया गया है, क्या सार्थक निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। तो प्रश्न में यही पूछा जा रहा है आप सभी से कि सबसे पहला प्रश्न, अगर आप एक शोधकर्ता हैं तो आपके मन में सबसे पहला प्रश्न जो कि एक शोधकर्ता यानी कि आप जो हो, आपके मन में उसकी समस्या के समाधान के लिए एक सांख्यिकीय तकनीक के प्रयोग में आना स्वाभाविक है। इन चारों विकल्पों में से हमें उसे बताना है। तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या प्रदत्त को मात्रात्मक, मात्रात्मक रूप दिया जा सकता है। तो ये जो है आपका प्रश्न आ सकता है अगर आप एक रिसर्चर हैं तो क्या जो आप प्रदत्त जो भी आप सैंपल कलेक्ट करते हैं रिसर्च के दौरान, क्या वो उनको जो है मात्रात्मक रूप दिया जा सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका राइट हो, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगर आपने ऑप्शन ए लगाया तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी प्रश्नों में अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट होता है, लगता है कन्फ्यूजन है या गलत है, तो उसके बारे में कमेंट बॉक्स में आप निसंकोच होके जो है पूछ सकते हैं। मैं उसका जो है जवाब देने का पूरी तरह से प्रयास करूँगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर दस। इस प्रश्न में दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी तथ्यों के संग्रह की विधि है। इन चारों विकल्पों में से तथ्यों के संग्रह की एक विधि है, उसे हमें बताना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है राय, बी ऑप्शन दिया गया है प्रत्यक्षवाद, सी ऑप्शन दिया गया है प्रकरण अध्ययन और डी ऑप्शन दिया गया है साक्षात्कार। तो इस प्रश्न का जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी साक्षात्कार। अगर आपने ऑप्शन डी राइट आंसर लगाया तो ये आपका राइट आंसर है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर ग्यारह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से प्रदत्त संग्रह की कौन सी ऐसी तकनीक है जिसमें मध्यस्थ समेत कई प्रतिभागी एक विशिष्ट और परिभाषित विषय पर बल देते हैं। समूह में परस्पर विचार विमर्श होता है और अर्थ का संयुक्त निर्माण होता है। तो यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं इस प्रश्न के संदर्भ में। पहला जो ऑप्शन दिया गया है प्रकरण अध्ययन, बी ऑप्शन दिया गया है फोकस समूह, सी ऑप्शन दिया गया है निर्वंश विज्ञान और डी ऑप्शन दिया गया है उपरोक्त में से कोई नहीं सही है। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी फोकस समूह। अगर आपने बी ऑप्शन राइट लगाया तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर बारह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि प्रयोगात्मक अनुसंधान में कौन सी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। अगर हम प्रयोगात्मक अनुसंधान कर रहे हैं तो इन चारों विकल्पों में से कौन सी प्रक्रिया की जो है आवश्यकता हमें नहीं होगी उसके बारे में बताना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है अवलोकन, और बी ऑप्शन दिया गया है कार्य साधन और प्रकृति, और उसके बाद सी ऑप्शन दिया गया है नियंत्रण, और आपका डी ऑप्शन दिया गया है संदर्भ संग्रह। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर डी संदर्भ संग्रह जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपने डी ऑप्शन लगाया तो ये आपका राइट आंसर है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर चौदह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से शोधकर्ता कौन सी अध्ययन विधि को शिक्षा के स्तर और उपलब्धियों के बीच संबंधों का अनुमान लगाने के लिए प्राथमिकता देता है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है प्राकृतिक, बी ऑप्शन दिया गया है सूची और सी ऑप्शन दिया गया है सहसंबंधी और डी ऑप्शन दिया गया है प्रायोगिक। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, सहसंबंधी। अगर आपने ऑप्शन सी राइट आंसर लगाया तो ये प्रश्न का जो है राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पंद्रह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा माप का सरलतम रूप है इन चारों विकल्पों में से। पहला जो ऑप्शन दिया गया है सांकेतिक, बी ऑप्शन दिया गया है क्रमवार और सी ऑप्शन दिया गया है अंतराल और डी ऑप्शन है अनुपात। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, सांकेतिक। अगर आपने ऑप्शन ए लगाया है राइट आंसर तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सोलह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि एक संतोषजनक सांख्यिकीय मात्रात्मक विधि में निम्नलिखित में से कौन सा गुण नहीं होना चाहिए, यानी इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि एक संतोषजनक सांख्यिकीय मात्रात्मक विधि में इन चारों विकल्पों में से कौन सा गुण नहीं होना चाहिए। पहला ऑप्शन दिया गया है औचित्य, बी ऑप्शन दिया गया है मापन और सी ऑप्शन आपका नीचे हो गया, टाइप में थोड़ा सा मिस्टेक है तो आपका सी ऑप्शन है तुलनीयता और डी ऑप्शन दिया गया है लचीलापन। तो यहाँ पे टाइप में मिस्टेक है लेकिन आपका सारा ऑप्शन जो है सही है। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, लचीलापन। तो अगर आपने ऑप्शन डी राइट आंसर लगाया तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस ऑर्डर के लिए आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये डी ऑप्शन नीचे हो जाएगा लेकिन थोड़ा सा बहुत सारा टाइप करना होता है, थोड़ा ऊपर नीचे टाइपिंग में हो जाता है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। अगर आपने ऑप्शन डी लगाया तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सत्रह। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से स्टीवन के माप के चार स्तरों का सही क्रम है, उसके बारे में हमें बताना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है क्रमवार, दूसरा है सांकेतिक, अनुपात और अंतराल, ये पहला ऑप्शन है। बी ऑप्शन दिया गया है सांकेतिक, क्रम सूचक, अंतराल और अनुपात, और सी ऑप्शन दिया गया है अंतराल, सांकेतिक, क्रम सूचक और अनुपात। डी ऑप्शन दिया गया है अनुपात, अंतराल, सांकेतिक और क्रम सूचक। तो आपको इसमें से सही आंसर बताना है कि स्टीवन के माप के चार स्तरों का सही क्रम इन चारों विकल्पों में से कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा वह है आपका ऑप्शन नंबर बी, पहले जो है सांकेतिक, फिर क्रम सूचक, अंतराल और अनुपात, ये चारों जो है आपके स्टीवन के माप के जो है चार जो स्तर हैं उसके ये सही क्रम हमारे हो जाएंगे। तो अगर आपने ऑप्शन बी राइट आंसर लगाया है तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर अठारह। इस प्रश्न में दिया गया है कि कारक और विश्लेषण का उपयोग किसके लिए किया जाता है, इन चारों विकल्पों में से बताने का प्रयास करना है। पहला जो ऑप्शन दिया गया है दो चरों के बीच संबंध जानने के लिए, बी ऑप्शन दिया गया है उपकल्पना का परीक्षण करने के लिए, सी ऑप्शन दिया गया है दो चरों के बीच अंतर जानने के लिए और डी ऑप्शन दिया गया है कई चरों के बीच अंतर जानने के लिए। तो इस प्रश्न में जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, कई चरों के बीच अंतर जानने के लिए जो है कारक और विश्लेषण का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा अगर आपने ऑप्शन डी आंसर लगाया है तो। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 19 और ये प्रश्न हमारा मैचिंग वाला प्रश्न है जो मिलान करते हैं हम प्रश्नों के साथ। तो आप देख सकते हैं सूची वन में साक्षात्कार दिया गया है, सूची बी में अर्थ के बारे में दिया गया है। तो यहाँ पर दिया गया है कि इसके साथ जो है आपस में इसको मैच करना है। तो आपको जो है अगर आपने इसके बारे में अच्छे तरीके से पढ़ा है तो आप इन इस प्रकार के जो भी प्रश्न होते हैं तो उनको आप आसानी के साथ जो है सॉल्व कर सकते हैं, चाहे आपका फर्स्ट पेपर हो या सेकेंड पेपर हो, इस प्रकार के प्रश्न जो है दोनों पेपर्स में पूछे जाते हैं। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं आसानी के साथ। पहले देख सकते हैं सूची ए दिया गया है, दूसरी तरफ सूची बी, सूची ए में साक्षात्कार के बारे में और सूची दो में जो है दिया गया है अर्थ के बारे में। तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। तो ए जो आपका मैच करेगा वो आपका मैच करेगा चौथे के साथ मैच करेगा, यहाँ पे आई वी के साथ। सन संरचित साक्षात्कार जो है आपका पूर्व निर्धारित प्रश्न के साथ जो है मैच कर जाएगा। फिर उसके बाद बी जो ऑप्शन आपका मैच करेगा वो आपका पहले के साथ मैच करेगा, ठीक है। असं असंरचित जो आपका साक्षात्कार होता है वो अधिक लचीलापन दृष्टिकोण के साथ जो है मैच कर जाएगा। फिर उसके बाद सी जो ऑप्शन दिया गया है केंद्रित साक्षात्कार, वो आपका दूसरे के साथ मैच करेगा, यहाँ पर इसके साथ। उत्तर दिए जाने वाले साक्षात्कार प्रश्नों पर ध्यान, इसके साथ ये मैच करेगा। फिर उसके बाद जो है आपका डी जो ऑप्शन मैच करेगा वो आपका तीसरे के साथ मैच करेगा, ठीक है। क्लिनिकल साक्षात्कार ये जो है व्यक्तिगत जीवन के अनुभव के साथ जो है मैच कर जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप इसको मैच कर सकते हैं। एक तरफ साक्षात्कार दिया गया है, दूसरी तरफ अर्थ के बारे में दिया गया है। कुछ और भी इसमें स्टेटमेंट दिए जा सकते हैं, मतलब जो है विद्वानों के बारे में एक तरफ दी जा सकती है, उनके दी उनके द्वारा दी गई संकल्पनाओं के बारे में या थ्योरी के बारे में भी पूछा पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे कई तरह से प्रश्न बनाए जाते हैं, तो आपको अच्छे तरीके से उन सभी चीज़ों के बारे में पता होगा तो आप इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे। तो हमने इस प्रकार से मैच कर लिया, लेकिन नीचे जो है आपको कूट भी दिए रहते हैं और उस कूट के अकॉर्डिंग जो है आपने मैचिंग की है उसको जो है आपको आंसर करना होता है। नीचे मैं दिखाता हूँ अभी आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कूट दिया गया है, इसी प्रकार से आपको कूट मिलेगा आपके एग्जाम में। तो आपने जिस प्रकार से मैच किया है उसी के अकॉर्डिंग आपका जो भी कूट मैच करेगा इस ऑप्शन में उसको आपको सही आंसर ट्रिक कर देना। तो हमने जिस प्रकार से मैच किया उसके अकॉर्डिंग जो है आपका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको भी प्रश्नों को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है, अगर आपने ऑप्शन ए लगाया तो ये आपका भी राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर बीस। इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सहसंबंधी मूल्य सबसे सुदृढ़ है, इन चारों विकल्पों में से हमें बताना है। तो पहला जो ऑप्शन आपको दिया गया है plus zero point ten, B option दिया गया है minus zero point nine five और सी ऑप्शन दिया गया प्लस ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो और डी ऑप्शन दिया गया minus one point zero zero. तो यहाँ पर यही पूछा जा रहा है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा सहसंबंधी मूल्य सबसे सुदृढ़ है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number D, minus one point zero zero. तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगर आपने इसको आ, सही आंसर किया है, मतलब ऑप्शन डी आपने आंसर लगाया, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा वीडियो का जो लास्ट प्रश्न ये था। उम्मीद करता हूँ कि जितने भी प्रश्न मैंने आपको कराए हैं ये सभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर किसी प्रश्नों में आपको डाउट है या प्रश्न समझ में नहीं आया या उसका आंसर जो है गलत लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में उसके बारे में आप मेंशन करके उसके बारे में पूछ सकते हैं, मैं निश्चित ही उसका जवाब देने का प्रयास करूंगा। उसके साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपने फीडबैक को ज़रूर साझा करें कि आपको ये वीडियो का सेशन कैसा लगा, ये प्रश्न जो है आपके लिए रेलिवेंट है या नहीं है, क्योंकि आप में से कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जो फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे होंगे और कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जो दो चार बार इस एग्जाम को दे चुके होंगे। तो वो विद्यार्थी जो है अपने फीडबैक को दे सकते हैं कि हाँ प्रश्न जो है नए सिलेबस के आधार पे बहुत ही महत्वपूर्ण है। और उसके साथ ही साथ आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, लगता है कि वो टॉपिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है या इंपॉर्टेंट है, तो उसके बारे में भी आप मेंशन कर सकते हैं, उस टॉपिक पे भी वीडियो बनाने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है, हमें लगता है आप हमारी वीडियो को देखते हैं और हमें आपके लिए कंटिन्यूअस वर्क करना चाहिए। इसके साथ साथ वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके, क्योंकि आपको भी हेल्प मिल रही है तो आपका दायित्व है कि आप दूसरों को शेयर करें ताकि उनको भी इससे हेल्प मिल जाए। क्योंकि जो कुछ भी हम प्रोवाइड करते हैं आप सभी को, ये सभी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसका कोई चार्ज चार्ज नहीं होता है। तो आप जो लाभ ले रहे हैं इस वीडियो से, तो आपका दायित्व बन जाता है कि आप दूसरों को भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे लाभ मिल सके। तो फ्रेंड्स एक बात और मैं कहना चाहूँगा, अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आप प्रेस कर लीजिएगा न्यू वीडियो के अपडेट्स को पाने के लिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।